RoleOfSperAct. Dear friends, ये एक और कंपाउंड है जो असल में ड्राइव किया गया है एक और स्पीशी से, और उस स्पीशी का नेम है स्ट्रोंगाइलोसेंट्रोटस परप्यूरेटस। क्या है? स्ट्रोंगाइलोसेंट्रोटस परप्यूरेटस। ये भी असल में एक कीमोटैक्टिक हमारे पास क्या है, केमिकल है, जिसका नेम क्या है, सुपरैक्ट है। डियर फ्रेंड्स, हम अब बात करते हैं ये किस तरह से काम करता है। पहले तो आप इसको थ्योरेटिकली समझ लें कि ये कैसे काम करेगा। डियर फ्रेंड्स, ये असल में यहाँ से जब रिलीज होगा, रिलीज होने के बाद ये इसी स्पीशी के जो स्पर्म होंगे, वो स्प-, इसी स्पीशी के जो स्पर्म होंगे उनके ऊपर क्या चीज़ मौजूद होगी, जो बाइंडिंग साइट होगी वो मौजूद होगी। तो डियर फ्रेंड्स, ये बाइंडिंग साइट के जाके साथ क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा। जब ये बाइंडिंग साइट के साथ जाके अटैच हो जाएगा तो अटैच होने के बाद, बाइंडिंग साइट पर अटैच होने के बाद डियर फ्रेंड जो पहला काम होगा वो ये होगा कि ये क्या करेगा, स्टिमुलेट कर देगा एक रिसेप्टर को, और रिसेप्टर क्या होगा डियर फ्रेंड्स, रिसेप्टर होगा जीसी को स्टिमुलेट कर देगा। जीसी का मतलब ग्वानोलाइल साइक्लेज, ठीक है, ग्वा, ग्वानी, ग्वानिलाइल साइक्लेस को क्या कर देगा, जिसको हम नाम क्या देते हैं, एब्रीवेटेड फॉर जीसी, उसको क्या कर देगा डियर फ्रेंड्स, ये एक्टिवेट कर देगा। जब ये जीसी को एक्टिवेट करेगा तो जीसी एज यूजुअल, जैसे हमने प्रीवियसली पढ़ा था कि ये एक इंट्रासेलुलर मैसेंजर बनाएगा जिसका नाम क्या होगा, साइक्लिक ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट, ये प्रोड्यूस कर देगा। अब ये जो साइक्लिक ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट होगा ये असल में क्या करेगा डियर फ्रेंड्स, ये बड़ा जरूरी काम करेगा और वो है पोटाशियम चैनल ओपनिंग। तो ये पोटाशियम चैनल को क्या कर देगा, ओपन कर देगा। जैसे डियर फ्रेंड्स जो पोटाशियम के चैनल्स हैं वो ओपन होंगे, पोटाशियम के चैनल्स ओपन होते ही जो स्पर्म होगा डियर फ्रेंड्स वो हाइपर पोलराइज होना शुरू हो जाएगा, हाइपर पोलराइजिंग होना शुरू हो जाएगी उसका जो, अ, रिसेप्टर, जो एक्सेप्ट वाली साइड है, जो बाइंडिंग साइट है, वहां पर हाइपर पोलराइजेशन लिख लें, हाइपर पोलराइजेशन हो जाएगी। अब डियर, डियर फ्रेंड्स ये जो हाइपर पोलराइजेशन होगी, इस हाइपर पोलराइजेशन के नतीजे में जो डाउन स्ट्रीम प्रोटीन्स मौजूद होंगी, यानी कि जो अंदर वाली साइड्स पर प्रोटीन्स मौजूद होंगी, ये हाइपर पोलराइजेशन उन प्रोटीन्स को क्या कर देगी, एक्टिवेट कर देगी। और साथ में ये एक और काम करेगी, वो है हमारे पास सोडियम आयन, और अगर हम हाइड्रोजन आयन की बात करें तो ये डियर फ्रेंड सोडियम आयन और हाइड्रोजन आयन जो एक्सचेंजर है उसको भी क्या कर देगा, एक्टिवेट कर देगा। जब ये एक सोडियम और हाइड्रोजन आयन एक्सचेंजर को स्टिमुलेट कर देगा, उसके नतीजे में आपने याद रखना है कि जो पीएच होगी वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो इसके नतीजे में डियर फ्रेंड्स क्या हो जाएगी, इंक्रीज पीएच। तो ऊपर वाले जो स्टेप्स हैं वो हूबहू जैसे हमने पढ़ा था resact के बारे में वैसे ही हैं लेकिन थोड़े से नीचे चेंज हो गए। पहला पॉइंट, एक स्पीशी जिसका नाम है स्ट्रोंगाइलोसेंट्रोटस परप्यूरेटस, वो प्रोड्यूस करेगी, उसका जो एग जेली लेयर होगा वो प्रोड्यूस करेगा। क्या प्रोड्यूस करेगा? एक केमिकल जिसका नाम है सुपरएक्ट। ये सुपरएक्ट एक्सेप्ट करेगा उसी स्पीशी के जो स्पर्म होंगे उनके ऊपर बाइंडिंग साइट्स होंगे, वहां पे जाके अटैच होंगे। जैसे ये अटैच होंगे वो वहां पर रिसेप्टर आरजीसी या जीसी जो होंगे रिसेप्टर साइट्स पर उसको एक्टिवेट कर देंगे, जिसका नाम है ग्वानोलाइल साइक्लेज। और ये एज यूजुअल एक इंट्रासेलुलर क्या प्रोड्यूस करेगा, ये एक मैसेंजर प्रोड्यूस करेगा जिसका नाम होगा साइक्लिक ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट, जो कि पोटेशियम चैनल को ओपन करेगा, जिसके नतीजे में जो पोटेशियम चैनल ओपन होगा वो अंदर की जानिब आना शुरू हो जाएगा और जिसके नतीजे में हाइपर पोलराइजेशन हो जाएगी। जब हाइपर पोलराइजेशन होगी ये क्या करेगा, ये सबसे पहले जो down stream dear friends protein होंगे उन प्रोटीन्स को एक्टिवेट करेगा, जो उसके अंदर स्पर्म के अंदर प्रोटीन्स होंगी उनको क्या करेगा, एक्टिवेट करेगा। और ये दूसरा काम क्या करने वाला है, ये dear friends sodium hydrogen exchanger जो होगा उसको भी एक्टिवेट करेगा, जिसके नतीजे में जो पीएच होगी डियर फ्रेंड्स वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। अब ये पीएच का इंक्रीज होना क्या करेगा डियर फ्रेंड्स, ये एक और सेकंड जो मैसेंजर होगा उसको एक्टिवेट कर देगा, उसका नाम होगा हमारे पास एसी। क्या नेम होगा, एसी। जो एसी होगा it is stand for the AD adenylyl adenylyl cyclase. Dear friends ये उसको क्या कर देगा, एक्टिवेट कर देगा। एडिनालाइल साइक्लेस को क्या कर देगा, एक्टिवेट कर देगा। और डियर फ्रेंड्स ये एडिनालाइल जो साइक्लेस है ये मजीद क्या करेगा, ये मजीद क्या करेगा डियर फ्रेंड्स, ये सी ए एम पी प्रोड्यूस करेगा। और ये जो साइक्लिक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट होगा ये जाएगा dear friends cyclic adenosine monophosphate, और ये जाके क्या कर देगा, आपको ये चीज़ याद रखनी है कि इस बार ये कैल्शियम जो चैनल्स होंगे उनको ओपन कर देगा। कैल्शियम चैनल को क्या कर देगा, ओपन कर देगा। जब कैल्शियम चैनल को ओपन कर दिया जाएगा तो डियर फ्रेंड्स अगेन फिर क्या होगा हमारे पास, यहाँ पर आप जानते ही हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया जो होगा वो रेस्पिरेशन ज़्यादा कर देगा, जिसका नतीजे में हमारे पास एक एटीपी जनरेटर जिसका नाम है डी नाइन एटीपीएस, वो क्या करेगा, वो फ्लैजेलरी मूवमेंट जो होगी स्पर्म की उसको एक्टिवेट कर देगा। तो डियर फ्रेंड्स साथ में साथ यहाँ पर एक और चीज़ मजीद ऐड कर दूँ कि यहाँ पर ये दोनों जो एक्टिविटी होंगी साइक्लिक ए एम पी की और जो हाइपरपोलराइजेशन है, इसके नतीजे में हमारे पास डियर फ्रेंड्स एक और चैनल एक्टिवेट हो जाएगा जिसका नाम होता है S P I H. S P I H जो चैनल होगा वो भी डियर फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा, जिसके नतीजे में जो बीटिंग होगी रिथमिक, रिथमिक क्या होगी, रिथमिक बीटिंग जो होगी वो डियर फ्रेंड्स एक्टिवेट हो जाएगी। Rhythmic beating of flagella, rhythmic beating of फ्लेजेला एक्टिवेट हो जाएगी। Is that clear? अब हम इसको जरा डायग्राम से समझ लें। ओके डियर फ्रेंड्स, हम देखते हैं ये काम कैसे करेगा। तो स्ट्रोंगाइलोसेंट्रोटस परप्यूरेटस ने क्या प्रोड्यूस किया? उसने प्रोड्यूस किया सुप्रैक्ट। ये सुप्रैक्ट यहाँ से आए, ये आकर स्पर्म के साथ यहाँ पर क्या हो गए डियर फ्रेंड्स, बाइंड्स हो गए। जैसे ये यहाँ पर आके बाइंड हुए, इनके बाइंड होते ही क्या हुआ डियर फ्रेंड्स, एक सिग्नल प्रोड्यूस हुआ और उस सिग्नल का नाम क्या है? Signal name is C G M P, cyclic guanosine monophosphate. ये साइक्लिक ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट ने क्या किया डियर फ्रेंड्स, इसने पोटेशियम के जो चैनल्स हैं उनको क्या कर दिया, ओपन कर दिया, जिसके नतीजे में ये हमारे पास प्रोसेस होगा। पोटेशियम चैनल को इसने क्या कर दिया, ओपन कर दिया, पोटेशियम चैनल्स को ओपन कर दिया। दूसरा स्टेप। अब तीसरे स्टेप में क्या हुआ, हाइपर पोलराइजेशन हुई और हाइपर पोलराइजेशन के नतीजे में डियर फ्रेंड्स क्या हुआ कि हमारे पास जो सोडियम और हाइड्रोजन है, सोडियम और हाइड्रोजन जो एक्सचेंजर गेट्स हैं वो भी क्या हो गए, वो भी हमारे पास डियर फ्रेंड्स एक्टिवेट हो गए, जिसके नतीजे में जो पीएच है वो क्या हो गई, कम हो गई। पीएच के कम होते ही हमारे पास एक सेकंड मैसेंजर प्रोड्यूस हुआ जिसका नाम था cyclic AMP, cyclic adenosine monophosphate, जिसने क्या किया, जिसने जाके डियर फ्रेंड्स फाइनली जो कैल्शियम के गेट्स हैं, कैल्शियम चैनल्स हैं, ये कैल्शियम गेट्स हैं, उनको ओपन कर दिया। और डियर फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे पास फाइनली फाइनली, अ, जो हमारा फर्स्ट स्टेप है रिकॉग्निशन वाला वो कंप्लीट हो गया। दो स्पीशीज़ के अंदर हमने देखा है, पहली जो स्पीशीज़ थी उसका नेम था हमारे पास अर्बेशिया और दूसरी जो स्पीशीज है उसका नाम क्या है, स्ट्रोंगाइलोसेंट्रोटस परप्यूरेटस। अब हम दूसरे स्टेप की बात करने वाले हैं और वो स्टेप है हमारे पास acrosomal reaction in sea urchins, वो किस तरह से होता है।